आगच्छन्तु विद्यार्थिनः, व्याकरणं पठामः और व्याकरण में भी हम किसकी चर्चा कर रहे हैं? अनुवाद प्रकरण के बारे में। और उसी अनुवाद प्रकरण को देखेंगे बच्चों, इसका भाग दो देख रहे हैं बच्चों हम। इससे पहले हम अनुवाद के सामान्य नियमों की चर्चा कर चुके हैं और इसमें हम लट् लकार वर्तमान काल के प्रयोगों की जांच करेंगे, उनका किस प्रकार से वर्तमान काल के प्रयोगों को हम करते हैं। जैसे पठति, पठत, पठंती, पठसी, पठत, पठत, पठामी, पठाओ, पठामि, ये सब वर्तमान काल के रूप है बच्चों। इनका आइए हम प्रयोग करते हैं। पुनः सर्वेषां स्वागतम। देखते हैं तो लट् लकार कहा में क्या कहा। देखो बच्चों, लट् लकार का प्रयोग वर्तमान काल की क्रियाओं के साथ होता है, यानी लट् लकार का प्रयोग वर्तमान काल की क्रियाओं के साथ में होता है। सामान्य बात है, जो कार्य वर्तमान में हो रहा है, जैसे पढ़ता है, अब ये पढ़ता है यानी वर्तमान में हो रहा है, जा रहा है वर्तमान में हो रहा है, खेल रही है वो भी वर्तमान में हो रहा है, इत्यादि क्रियाओं में लट् लकार क्रिया कर्ता के अनुसार लगानी चाहिए बच्चों। जैसे वह पढ़ता है, अब वह पढ़ता है, अब वह पढ़ता है, अब इसमें कौन सा पढ़ता है इसे पता चल गया कि इसमें पुल्लिंग है, और वह की संस्कृत क्या होती है पुल्लिंग में? सह। क्या होती है? सह। और सह कौन से पुरुष का है? प्रथम पुरुष का। और प्रथम पुरुष का क्या है? एक वचन है, तो इसमें क्या आएगी? एक वचन की क्रिया पठती, यानी सह पठती, वह पढ़ता है। और वे दोनों पढ़ते हैं, तो वे दोनों की संस्कृत हो गई तौ, तौ और पढ़, पढ़ते हैं पठत, द्विवचन हो गया, तो ये हो गया। उसी प्रकार से वे सब पढ़ते हैं, यानी वे सब की ते पढ़ते हैं पठंती, ते पठंती, वे पढ़ते हैं। मध्यम पुरुष जैसे हिंदी वाक्य है और इसका संस्कृत अनुवाद करेंगे, तुम पढ़ते हो, तो तुम की क्या होगी? त्वम। और मध्यम पुरुष का एक वचन है तो पठती, पठता, पठंती, पठसी, तुम पढ़ते हो, त्वम पठसी। तुम दोनों पढ़ते हो, युवाम पठता, युवाम पठता। उसी प्रकार से तुम सब पढ़ते हो, यूयम पठता। बच्चों ये सीख लिया हमने, आराम से आ गई, कोई दिक्कत है समस्या? आगे चलते हैं। देखो मैं पढ़ता हूं तो क्या बनेगी? मैं की अहम पठामी, अहम पठामी यानी मैं पढ़ता हूं। उसी प्रकार से हम दोनों पढ़ते हैं, हम दोनों पढ़ते हैं, आवाम पठावे, आवाम पठावे। और हम सब पढ़ते हैं, वयम पठामे और वयम पठामे। किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलते हैं आगे। अब जैसे अभ्यास पहला है इसका, इसी लट् लकार का हम अभ्यास कर रहे हैं बच्चों। बालक जाता है, अब बालक जाता है तो बालक है, बालक की तो क्या हो गई? बालक है। और जाता है कि संस्कृत क्या हो गई? गच्छति, क्योंकि प्रथम पुरुष का एक वचन है, गच्छति। उसी प्रकार से किसान खेत में जाता है, किसान यानी किसान का मतलब कृषक है, खेत में क्षेत्रम गच्छति, यानी जाता है। उसी प्रकार बालिका गेंद से खेलती है। अब मैंने बच्चों आपको कारक पढ़ाए हैं, कारक पढ़ाए हैं ना, साधकतमम करणम सूत्र पढ़ाया है उसमें, यानी क्रिया सिद्धौ प्रकोष्ठोपकारकम करण संज्ञम स्यात्, यानी क्रिया की सिद्धि में जो अत्यंत सहायक है उसकी क्या हो जाती है, करण संज्ञा हो जाती है। जैसे बालिका की क्या होगी, बालिका। गेंद से क्रिया की सिद्धि है ना, खेलने की सिद्धि, तो कंदुकेन क्रीडति, बालिका गेंद से खेलती है। उसी प्रकार सुरेश मैदान में दौड़ता है, यानी सुरेश, सुरेश, सुरेश मैदान में, अब मैदान हो गया आधार, तो क्षेत्रे धावती, यानी खेत में या मैदान में दौड़ता है। उसी प्रकार बालक घोड़े से गिरता है, मैंने आपको अपादान कारक पढ़ाया, पढ़ाया था बच्चों, तो वहां पंचमी व्यक्ति होती है, अश्वात में आ गई ना, घोड़े से, घोड़े से चल अपादान और अचल अपादान दो तरह से बताए थे ना, धावत अश्वात पतति, तो उसी प्रकार बालक घोड़े से गिरता है, बालक हो गई, और बालक के अनुसार पतति, और कहां से, अश्वात घोड़े से। आगे चलते हैं, दिनेश और सुरेश पुस्तक पढ़ते हैं, दिनेश और सुरेश पुस्तक पढ़ते हैं। दिनेश और सुरेश क्या है, द्विवचन का है, दिनेश और सुरेश, तो दिनेश सुरेशः च, दिनेश सुरेशः च, या दिनेश सुरेशौ, दिनेश सुरेशौ भी कर सकते थे च नहीं लगाकर। पुस्तकम पठता, यानी पुस्तक पढ़ते हैं दो यहाँ। उसी प्रकार से दो बालक चित्र देखते हैं, अब दो बालक हो गए, बालक कितने, दो, तो द्विवचन हो गया बालकौ, क्या हो गया, बालकौ। और बालकौ के अनुसार क्या आएगा, पश्यता, देखना, पश्यति पश्यतः, क्या देखते हैं, चित्रम पश्यता। कर्तुरिप्सितमम कर्म पढ़ाया था ना मैंने आपको, उन चीजों का भी आपको कर्ता के अनुसार प्रयोग क्रिया का होता है। इसके अलावा कारक चिन्हों का भी आपको ध्यान रखना है, कौन सा कारक है बच्चों। उसी प्रकार वे शब्द पत्र लिखते हैं, वे शब्द की क्या होगी संस्कृत, ते, क्या होगी, ते। पत्रम लिखंती, वे पत्र लिखते हैं। वह क्या पूछता है, वह क्या पूछता है, सह किम पृच्छति, सह किम पृच्छति। सिंह वन में रहता है, सिंह कहाँ रहता है, वन में रहता है प्यारे बच्चों, तो सिंह वने वसति, सिंह वने वसति, सिंह वसति हो गया और कहाँ, वन में। तो इस प्रकार से ये प्रयोग हो गए। उसी प्रकार मध्यम पुरुष के देख लेते हैं, ये हमने किसके देखे थे, प्रथम पुरुष के, प्रथम पुरुष के, यानी इसमें गच्छति, गच्छत, गच्छन्ति, यानी एक वचन, द्विवचन और बहुवचन का प्रयोग देखा था। अब हम मध्यम पुरुष का हिंदी वाक्य है, जैसे तुम कहाँ रहते हो, तुम कहाँ रहते हो, तो तुम, तुम अब रहते हो यानी क्या, वससी, तुम वससी, ये दोनों तो आ गए, ये चीजें तो आ गई। अब कहाँ की क्या होती है, कुत्र, कहाँ क्या होता है, कुत्र, तुम कुत्र वससी, और प्रश्नवाचक रहते हो में। तुम कब खेलते हो, तुम्हें कब खेलते हो, तुम और खेलते हो, त्वम क्रीडसी, त्वम क्रीडसी तो ये आ गया, त्वम क्रीडसी, अब कब की, कदा, त्वम कदा क्रीडसी। उसी प्रकार से तुम पुस्तक पढ़ते हो, तुम पुस्तक पढ़ते हो, तो तुम पढ़ते हो कि क्या हो गई, त्वम पठसी हो गया। क्या पढ़ते हो, पुस्तकम, बस कुछ नहीं। उसी प्रकार से तुम दोनों, तुम दोनों यानी युवाम, तुम दोनों यानी युवाम, और युवाम के अनुसार क्रिया क्या आएगी? दौड़ते हो की, दौड़ते हो की मतलब धावथ, क्या आएगा? धावथ। तो यानी यहां, यहां की संस्कृत क्या हो गई? अत्र, युवाम अत्र धावतः। उसी प्रकार से तुम दोनों पत्र लिखते हो, तुम दोनों की क्या हो गई? युवाम, क्या हो गई? युवाम हो गया। उसी प्रकार से पत्रम हो गया और लिखत। आगे देखते हैं छठा वाक्य, तुम दोनों यहां हंसते हो, तुम दोनों यहां हंसते हो तो तुम दोनों की क्या हो गई? युवाम हो गई। यहां का क्या हो गया? अत्र हो गया, और तुम दोनों के अनुसार हंसता आ गया। उसी प्रकार से तुम सब यूयम गायथ, खा तत्र गायथ। उसी प्रकार से तुम सब कब खाते हो? तो यूयम खादथ कदा, कब खाते हो। तुम सब क्या देखते हो? तुम सब क्या देखते हो? यूयम पश्यथ, क्या का मतलब किम, तुम क्या देखते हो। तुम सब बाग देखने जाते हो, तुम सब बाग देखने जाते हो तो यूयम, और जाते हो कि गच्छता है, क्या? उद्यानम द्रष्टुम, उद्यानम द्रष्टुम, तुम सब बाग देखने जाते हो। उसी प्रकार से उत्तम पुरुष के देख लेते हैं वाक्य, हिंदी अनुवाद है, जैसे मैं पाठ पढ़ता हूं तो मैं पढ़ता हूं कि क्या हो गई? अहम पठामी हो गया, सीधी सीधी बात है ना, अहम पठामी हो गया। और क्या पढ़ता हूं? पाठम, यानी कर्म है, इप्सित है, तो कर्म पाठम पठामी। उसी प्रकार से मैं गेंद से खेलता हूं, अब मैं गेंद से खेलता हूं, अहम क्रीडामी, ये चीज तो हो गई ना, अहम क्रीडामी हो गया। किससे खेलता हूं? गेंद से खेलता हूं, कंदुकेन। हम दोनों बाजार जाते हैं, हम दोनों का क्या हो गया? आवाम हो गया ना, और गच्छावह हो गया, कहा? आपणम गच्छावह। उसी प्रकार से हम दोनों यहां रहते हैं, हम दोनों यहां रहते हैं, आवाम वसावह, कहा? यहां, अत्र वसावह है। उसी प्रकार से हम सब पानी पीते हैं, हम सब पानी पीते हैं, वयम पिबामह, क्या? जलम पिबामह। उसी प्रकार से हम सब लिखते हैं, वयम लिखामह, क्या? पत्रम। हम सब प्रश्न पूछते हैं, हम सब वयम हो गया, पृच्छा हो गया, हम सब बच्चों ये क्या होगा यहाँ? पृच्छाम होगा। हम सब क्या होगा यहाँ? पृच्छाम होगा। तो हम सब प्रश्न पूछते हैं, वयम प्रश्नम पृच्छामः, और हम दोनों प्रश्न पूछते हैं तो क्या होता? वयम की जगह क्या हो जाता? आवाम। क्या हो जाता? आवाम प्रश्नम पृच्छावह। हम दोनों प्रश्न पूछते हैं, यानी बहुत सारे प्रश्न पूछते हैं तो प्रश्नान कर देते, एक प्रश्न पूछते हैं तो प्रश्नम कर दिया। तो इस प्रकार से हमारे वर्तमान काल के प्रयोग यहीं पर पूर्ण होते हैं। आगे हम भूतकाल लङ् लकार के प्रयोगों को जानेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। पुनर्मिलामः। नमो नमः।